हेलो ट्रेडर्स, आज के एनालिसिस की शुरुआत हम करते हैं डेली चार्ट से। डेली चार्ट में अगर हम ऑल टाइम हाई देखें 12430 से लेके जो Nifty ने डिक्लाइन दिया है वो डिक्लाइन हमें एक इम्पल्सिव वेव यहाँ पे नज़र आ रहा है और उसके बाद जो रिट्रेसमेंट है उसको हम जानने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे ए और 1, बी और 2 और ये सी और 3 जो है, आज यहाँ पे Nifty ने हाई बनाया 9390 और 38% रिट्रेसमेंट भी आ रहा है 9390। मतलब कि यहाँ पे आज Nifty ने जो है 38% रिट्रेसमेंट लेवल को आज रिस्पेक्ट दिया है और वहाँ से जो है ओपन होने के बाद डिक्लाइन हमें देखने को मिला है। तो क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है अभी भी ये 50% या 61% रिट्रेसमेंट रेंज जो है वो आ सकती है, या तो फिर यहीं से Nifty नीचे की तरफ जा सकता है। जो भी हो, हमें बाउंस को चेक करना है। 7511 से जो बाउंस हुआ है उसको हम जानने की कोशिश करते हैं नेक्स्ट चार्ट में। यहाँ से अगर हम बाउंस देखें 7512 से, तो हम अपने पिछले कई वीडियो में देखते आ रहे हैं यहाँ पे एक इम्पल्सिव वेव पूरा होता हुआ नजर आ रहा है 9039 पर, वहाँ से हमें करेक्टिव वेव दिख रहा है, तो ये बी और 2 हो गया। और सी और 3 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मैंने काउंटिंग नहीं दी है। अगर आपको पिछले वीडियो की काउंटिंग याद है तो यहाँ पे हम मान रहे थे कि एक इम्पल्सिव वेव 9130 पे पूरा हुआ है और ये ए बी और सी एक इरेगुलर करेक्शन, तो यहाँ पे हम बी और 2 मान रहे थे। और यहाँ पे हमने लास्ट वीडियो में बात की थी कि हमें एक शार्प बाउंस जो है हमारे टारगेट की ओर जो मिनिमम था 9583 100% लेवल का, उसकी तरफ ले जा सकता है अगले 2-3 सेशन में। उसके उस वीडियो के बाद 2 सेशन हो गए, लेकिन Nifty में गैप अप ओपनिंग होती है लेकिन मोमेंटम हमें देखने को नहीं मिलता, ओपनिंग के बाद नीचे की तरफ आ जाता है। आज भी हमें ऐसा ही देखने को मिला, ओपनिंग में गैप अप के बाद नीचे की तरफ हमें Nifty देखने को मिला। तो यहाँ से अगर हम बात करें 8823 से 1 2 3 4 5 एक इम्पल्सिव वेव हमें पूरा होता हुआ नजर आ रहा है और ये एक करेक्टिव वेव है, इरेगुलर करेक्शन ABC और उसके बाद एक इम्पल्सिव। और ये जो इम्पल्स वेव है वो उतना शार्प हमें दिखाई नहीं दे रहा है जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे यहाँ पे इम्पल्स पूरा होने के बाद। तो इस हिसाब से हमें यहाँ से इस वेव सी और 3 की काउंटिंग देनी है, तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे काउंटिंग में चेंज लाएंगे। यहाँ पे 1 2 पूरा हुआ है और यहाँ पे अब हम मान रहे हैं कि वेव 3 पूरा हुआ है, ए बी और सी ये एक इरेगुलर करेक्शन वेव 4 और फिर 1 2 3 4 और यहाँ पे वेव 5। मतलब कि यहाँ पे जो है ये पूरा 8056 से लेके 9385 ये एक पूरा हमें इम्पल्सिव वेव पूरा होता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन अगर हम ये प्रोजेक्शन की बात करें, वेव सी का मिनिमम प्रोजेक्शन की बात करें तो 100% प्रोजेक्शन अभी भी नहीं अचीव हुआ है। 9583 पर जो आ रहा है वो अभी भी अचीव नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पे इम्पल्सिव वेव पूरा हो गया है। तो अभी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, हमें यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट रेंज देखने को मिल सकती है। अगर यहाँ से हम इस पूरे इम्पल्स की रिट्रेसमेंट रेंज देखें तो वो आ रही है 9071 से लेके 8877। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो 8877 के नीचे अगर Nifty ट्रेड करता है तो ही हम Nifty को नेगेटिव मान सकते हैं। और अगर हमें इस रेंज में करेक्टिव डिक्लाइन देखने को मिलता है तो इस रेंज से फिर से एक बाउंस नए हाई की तरफ हमें ले जा सकता है। उस केस में हम मान सकते हैं कि ये जो है वेव 1, 2 और वेव 3 का एक इम्पल्स पूरा हुआ है 1 और ये करेक्टिव वेव 2 हो सकता है, ऐसा हम मान सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ से हमें एक इम्पल्सिव डिक्लाइन देखने को मिला जो कि आराम से 8877 के लेवल को क्रॉस करके नीचे की तरफ आ जाता है तो हम मान सकते हैं कि यहाँ पे जो है ये पूरा ABC पूरा हो चुका है और हमें नीचे की तरफ फिर से 7512 के लेवल के नीचे Nifty देखने को मिल सकता है। और इमीडिएट मूव की अगर हम बात करें तो जो ये लास्ट इम्पल्स है 8823 से, उसको हम 15 मिनट चार्ट में देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे 1, 2, 3, 4 और 5 एक इम्पल्सिव पूरा होता हुआ नजर आ रहा है। और इस पूरे इम्पल्सिव वेव का अगर हम रिट्रेसमेंट निकाले 23 to 38%, तो 23% ऑलरेडी अचीव हो चुका है और 38% आ रहा है 9170। और अगर 9170 के नीचे अगर 15 मिनट से ज़्यादा Nifty ट्रेड करता है तो फिर हमें ये लेवल देखने को मिल सकते हैं 9071 से लेके 8877। अदरवाइज यहाँ से इस रेंज से हमें अगर बाउंस मिलता है और इम्पल्सिव बाउंस यहाँ पे गैप डाउन के बाद हमें बाउंस इम्पल्सिव देखने को मिले और अगर करेक्टिव डिक्लाइन मिले तो वहाँ पे हम बाइंग में एंट्री ले सकते हैं। अदरवाइज इसके नीचे 9170 के नीचे 15 मिनट से ज़्यादा ट्रेड करता है तो फिर हमें ये लेवल देखने को मिल सकते हैं। और ओवरऑल देखें तो 8877 जो है वो हमारा अभी जो है इनवैलिडेशन पॉइंट हो चुका है, जो कि इससे पहले था 8466, अगर आपको याद है पिछले वीडियो में हमने मेंशन किया था, तो वो अभी ऊपर आ गया है। 8877 के नीचे अगर Nifty 15 मिनट से ज़्यादा ट्रेड करता है तो Nifty नेगेटिव जोन में जा सकता है। आपको मेरे वीडियो समझ में आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और पसंद आ रहे हैं शेयर कीजिए लोगों को, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो डेली Nifty का एनालिसिस इस तरह से पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।